जब मैंने स्ट्रेंथ ट्रेनिंग शुरू की थी तो उसके पहले मेरा फुटबॉल का बैकग्राउंड था। मैंने बहुत फुटबॉल खेला अपनी लाइफ में, कॉलेज लेवल पे, क्लब लेवल पे, स्टेट लेवल पे, I played a lot of football. तो इससे क्या होता है, like your legs become really really strong. जो लोग फुटबॉलर्स हैं यहाँ पे they can attest to the fact कि अगर आप बहुत लंबे टाइम तक फुटबॉल खेलोगे लेग स्ट्रॉन्ग हो जाती है। अब उसका जब स्ट्रेंथ ट्रेनिंग शुरू की तो बहुत नेचुरली मैं जो बिग थ्री लिफ्ट्स है, आपका स्क्वाट है, डेड लिफ्ट है, बेंच प्रेसिंग की तरफ बड़ा अट्रैक्ट हो गया, स्पेशली डेड लिफ्ट वाले पार्ट के ऊपर। तो मैंने जिम में किसी को बोला भैया एक काम करो, मुझको डेड लिफ्ट करना सिखाओ। उन्होंने सिखा दिया कि एक काम करो, वेट नीचे पड़ा है, वेट उठा लो, that's what deadlift है। मैंने कहा ठीक है जी। तो क्योंकि my legs were strong और तब तक बड़ा जोश होता है, मैं तीन चार महीने में ही डेढ़ सौ किलो के आसपास पहुंच गया था मेरा जो डेडलिफ्ट वाज वेरी हैप्पी। लेकिन my form was super duper crap. और एक दो महीने फिर से वही करते करते I had a bad bad lower back injury, जिसको मुझे सात साल लग गए थे रिहैब करते करते। और इस पूरे टाइम में मैंने डेडलिफ्ट करना सही सीखा था। तब मुझे पता चला था कि जिम में जहां पे हम अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, बहुत हेल्दी कर सकते हैं, अच्छी इंफॉर्मेशन की बहुत कमी है। मैक्सिमम लोग जो Skinny होते हैं, जिनको वेट पुट ऑन करना होता है, उनके साथ ऐसा होता है कि उनको मास गेनर्स दे दिए जाते हैं और बोला जाता है कि डब्बे का नाम है मास गेनर, बड़ा सा बॉडी बिल्डर बाहर बना होता है, दे लाइक कि ठीक है ये खा के तो हमारे डोले बन ही जाएंगे, हमारी बॉडी बन जाएगी। लेकिन and the thing is it's it's far far away from the truth part. ठीक है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक रियल लाइफ केस स्टडी बताऊंगा। ये मेरे क्लाइंट हैं और 47 से ऑलमोस्ट हम 66 किलोज गए थे और टोटल कैलोरीज खा रहे थे वो 4600 कैलोरीज के आसपास टोटल meal plan था। ये meal plan almost pure vegetarian है। मैं आपको बता दूंगा ऑलमोस्ट का मतलब क्या है, क्योंकि हल्का सा हमने चेंज किया था इसमें। इसमें कोई भी वे Protein नहीं यूज हुआ और I tell you कि इसको यूज करने का तरीका क्या होता है। लेकिन बिफोर स्टार्ट the video आपको एक बात और बता देता हूं कि अगर आपको पेट का इशू है, घर पे किसी को टाइप टू डायबिटीज है या फैटी लिवर है और natural body building and fat loss is a number to contact. लेकिन अगर पेट का इशू है, don't try to gain weight, don't try to gain muscle, पहले पेट के इश्यूज को फिक्स कीजिए, उसके बाद जो करना करो, ठीक है। क्योंकि ऐसा होता है कि कई बार पेट के इशू होते हैं, हम कैलोरीज बहुत ऊपर ड्राइव करना शुरू करते हैं, पेट का सत्यानाश हो जाता है, ठीक है। तो ये पार्ट हमें बिल्कुल ध्यान में रखना है। और आपको दिखाता हूं पहले कि meal plan क्या है और उसके बाद मैं बताता हूं कि इस मेथोडोलॉजी को आप यूज कैसे कर सकते हो। पहले बिफोर आफ्टर देखिए, ये रहे हमारे शुभम भाई साहब बिफोर और ये देखिए आफ्टर। इन्होंने ऑलमोस्ट जैसे 17-18 किलो का प्योर मसल मास गेन किया है। जैसे वेट गेन करते हैं, बॉडी फैट भी लूज करते हैं, क्योंकि सोते अच्छे हैं, वेरी पेशेंट। क्योंकि ये प्रोसेस करते करते हमें 2-3 महीने नहीं हुए, हमें आराम से एक डेढ़ साल हो गए काम करते करते। ये lot of newbie gains, age इनकी साइड थी, सब चीज़ें अच्छी थी। तो अब मैं जो डाइट प्लान है ये आपके सामने पेश करता हूँ, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा जिनको है। देखो सबसे पहले क्या है, जो upon waking up the thing I want is कि आप लेमन वाटर पीजिए, उसमें थोड़ा ब्लैक सॉल्ट होता है और थोड़ा सा उसमें हल्दी डालिए। अब इसका रीजनिंग क्या है मैं बताता हूँ क्या क्यों डालता हूँ मैं सब। लेमन वाटर जो होता है उसमें that's like very good source of vitamin C. बड़े लोगों को ऐसा लगता है ना कि अगर अरे तो वेट गेन प्लान है, ये तो मसल बिल्डिंग प्लान है और सुबह नींबू पीने से तो फैट लॉस होता है। सुबह नींबू पीने से फैट लॉस नहीं होता मित्र। ये होता है कि जब फैट लॉस फेज होता है, फैट लॉस फेज में जो फैट बर्न होता है वो होता है लिवर के ऊपर, ठीक है। तो आपको लिवर को सपोर्ट करना जरूरी है। तो अर्ली मॉर्निंग जब हम सुबह नींबू पानी पीते हैं, लिवर को सपोर्ट करता है। तो ये इसका मतलब ये नहीं कि ये आपको फैट बर्न करने में हेल्प करेगा, लेकिन एक डिस्क्लेमर और देता हूँ कि हर किसी को सूट नहीं करता। कुछ लोग जब सुबह नींबू पानी पीना शुरू करते हैं उनको बहुत ब्लोटिंग होती है, गैस होती है। अगर आप उनमें से एक है तो आप सुबह सुबह नींबू पानी और समथिंग एसिडिक बिल्कुल ना पिए। और रही बात हल्दी की, तो हो सके तो जो रेगुलर स्टोर वाली हल्दी होती है वो ना यूज़ करें। हमने सब टेस्ट की हुई है, सब में बड़ी सारी गड़बड़ है, एक दो ब्रांड को छोड़ के, क्योंकि ब्रांड का नाम लूंगा नहीं यहाँ पे। लेकिन get like really good quality हल्दी। हल्दी में एंटी इन्फ्लेमेटरी बेनिफिट्स बहुत सारे हैं और मैं चाहता हूँ कि आप उसको यूज़ करें, ठीक है। अब जो पहला मील था इनका, क्योंकि ये सुबह थोड़ा गेम खेलते थे, इस टाइप की कोई चीज़ थी, तो हम क्या करते थे, देखो पहले में बड़ा सिंपल सा है, बनाना है, हनी है और दूध है। दो बनाना है, उसमें थोड़ा हनी डाल दिया, मिल्क शेक डाल दिया। अब इसमें भी एक डिस्क्लेमर है, नॉर्मली मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप बनाना शेक पिए अगर आपको पेट का इशू है। तो इसमें ऐसा हो जाता था कि हम थोड़ा गैप देते थे बनाना के बीच में, मिल्क के बीच में, लेकिन शुभम को दिक्कत होती नहीं थी पीने में, तो ये इकट्ठा ही कर देते थे। तो बड़े सारे लोगों को ऐसा होगा बनाना शेक पियेंगे बहुत हैवी फील होना शुरू हो जाएगा, मतलब banana shake is not for you. तो बेस्ट प्रैक्टिस यही है कि दूध और बनाना को आप अलग अलग लें, ठीक है। तो उसके बाद जो सेकंड मील आता है, जो पोस्ट कार्डियो सेशन इनका होता था, वो हमने क्या डाला था, हमने पैंतीस ग्राम डेट्स डाले थे, थोड़े वॉलनट्स डाले थे, थोड़ा कोकोआ पाउडर डाला था, थोड़ी आमंड बटर डाली थी, आप सिंपल आमंड्स भी यूज कर सकते हो, सत्तू डाला था और उसमें बनाना डाला था। अब देखो ये जो कॉम्बिनेशन है इसमें डेयरी कहीं पे भी नहीं है, तो ये हम मिला के एक अच्छा शेक पी सकते हैं। It's like a super high calorie shake, protein अच्छे खासे हैं, Carbs अच्छे खासे हैं, Fats अच्छे खासे हैं। अब अगर इस meal plan के अगर आप macros देखोगे ना, ये ऑलमोस्ट 46 26, uh, total calories हैं, 145 Protein है, 610 Carbs है, 172 Fats है। एंड पीपल से कि 172 ग्राम Fats क्यों, ये तो बहुत ज़्यादा Fats है। Fat doesn't make you fat, ठीक है। खासकर फैट हमारे हार्मोन ऑप्टिमाइजेशन के लिए बड़ी ज़रूरी है। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं ना एक अच्छा bulking सेशन करने का, जब आपको एक लंबा करना है, तब Fats आपको ऑन the higher side लेने ही पड़ेंगे, नहीं तो मुझे Carbs हज़ार कर, कर देने पड़ेंगे and that's going to be really difficult. जब आप ढाई तीन हज़ार कैलोरीज के ऊपर जाते हो तो आपको इस टाइप की चीज़ें करनी ही पड़ती, नहीं तो साढ़े चार पाँच हज़ार कैलोरीज आप कैसे बनाओगे, it's going to be very tough. अब ये तो मैं रिकमेंड इसलिए करता नहीं कि आप मास के इधर तीन चार स्कूप दिन के लो, हज़ार कैलोरीज, वो that's completely unhealthy. जब भी हम हायर कैलोरीज की तरफ जाएंगे, कोशिश कीजिए मैक्सिमम चीज़ें जो उसमें हो वो घर की हो, होल फूड्स हो, तो वो आपको अच्छा करेंगे। अब जो अगला मील है वो, अ, इनका लंच होता है। लंच में क्या है, सिंपल है, देखो तीन रोटियां डाली हैं हमने, कोई घर की, अ, सब्जी डाली हुई है, उसके बाद पांच बादाम है, दाल है, पंद्रह ग्राम घी है ऊपर से, पनीर सौ ग्राम है, कर्ड सौ ग्राम है, राइस पचहत्तर ग्राम है और बनाना, अ, जैसे मीठा होता ना उसके बाद थोड़े बनाना खा लिए। तो अगेन ये बड़ा एक सुपर हाई कैलोरी मील हो जाता है। तो इसके बाद maybe take a nap twenty minutes या इस टाइप की कोई चीज़ कर सकते हो ताकि आप रिफ्रेश हो जाओ। नैप के बारे में एक रूल बताता हूँ, जब भी हम bulking करने की कोशिश कर रहे हैं, मसल बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, स्लीप से ऊपर कोई भी पार्ट नहीं है, कोई भी नहीं, there is nothing about sleep. लेकिन दिन के टाइम पे जब सोना है तो बीस पच्चीस मिनट के ऊपर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप दो घंटे दिन को सो रहे हैं रात को नींद आपको आएगी नहीं। तो नैप का रूल छब्बीस minute is the golden cut off, उससे पहले ही कर लो तो ज़्यादा अच्छा। तो उसके बाद अब अगला मील क्या, अगला मील आपका जब लंच हो गया, लंच के बाद अब स्नैक की बारी आती है। तो स्नैक ये मोस्टली का प्री वर्कआउट भी होता था। इसमें क्या अगेन दूध है, थोड़े से हमारी किशमिश है, थोड़ा हनी डाला मीठे के लिए, थोड़े वॉलनट्स डाले, ओट्स डाले। तो जिन लोगों, जो लोग मेरे काफ़ी टाइम से फॉलो करते हैं उनको पता है मैंने सबसे पहले मैंने ही शुरुआत की थी ये होममेड मास गेनर बनाने की। और अगर आप देखो जो वीडियोस हमारे मास गेनर्स के हैं, नीचे आप उनके कमेंट्स में देखिएगा कितने लोगों ने वेट गेन किया उससे, क्योंकि ये सिंपल साइंस है। आप सही कॉम्बिनेशन बनाए, अगर पेट सब सही है तो आपको कोई मास गेनर वास गेनर लेने की जरूरत नहीं पड़ती, कोई सप्लीमेंट लेने की जरूरत नहीं पड़ती। हमारे पास इतना खाना होता है, खासकर जब हम bulking पे कर रहे होते हैं कि सब कुछ आप खाने से ही ले लेते हो, क्योंकि क्वांटिटीज इतनी सारी होती हैं, ठीक है। तो ये प्री वर्कआउट जो होता है, ये I would say एक घंटा पहले खाइए, इससे आपको एनर्जी अच्छी खासी आएगी, गेट किक किक एस वर्कआउट। फिर डिनर क्या किया, डिनर देखो अगेन बड़ी सिंपल है, आपने सब्जी घर पे कोई डाली, दाल डाली है। अब इसमें देखो मैंने दो होल एग्स भी डाले क्योंकि शुभम अंडे खाते हैं, लेकिन अगर आपने नहीं डालना आप यहाँ पे पचास ग्राम पनीर डाल लो, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिमिलर से macros है दोनों के, हल्का फुल्का ऊपर नीचे फर्क पड़ेगा, तो ये आपके लिए प्योर vegetarian plan हो जाएगा। और जो लोग अंडे खाते हैं वहाँ पे दो अंडे डाल दो, सिंपल सी बात है। उसके बाद आप थोड़ी चावल डाला, थोड़ा पोटैटो डाला और थोड़ा आप बटर मिल्क डालो, मतलब छाछ टाइप चीज डालो। अब एक एग्जांपल देता हूँ, आलू ये इतना बदनाम फूड आइटम है ना, लोग कहते हैं कि आप bulking में खाओ कटिंग में ना खाओ। I think गलत है ये बोलना। पहले आपको एक चीज जाननी है कि there is something called satiety index. Satiety index का मतलब ये होता है कि क्या आप कुछ चीज खाने के बाद आपको भूख कितने जल्दी लगती है। जब हम bulking कर रहे हैं हम चाहते हैं भूख जल्दी लगे, जब हम कटिंग करेंगे तो हम चाहेंगे कि भूख लेट लगे क्योंकि ऑलरेडी खाना बहुत कम है। आलू, पोटैटो, इसका जो सेशियाइटी इंडेक्स साढ़े तीन सौ है, नंबर वन आता है लिस्ट में जिसके सेशियाइटी इंडेक्स सबसे ज्यादा है, और आपकी ओरियो कुकीज सिक्सटी फाइव के आसपास। तो कटिंग टाइम पे आलू बहुत बढ़िया है, bulking टाइम पे आलू खाना एक तरीका बताता हूँ जिन लोगों को मतलब bulking करनी है आलू भी खाने, अब बॉईल करके नहीं खा, खाना उतना, मतलब हो सकता है आपको भूख ना लगे, अगर लग जाती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वैसे ही खाओ, लेकिन आप एयर फ्राई करके खाओ आलू को, थोड़ा सा डीप एयर फ्राई करके आप ज्यादा क्वांटिटी खा पाओगे, खासकर अपने खाने के साथ। तो गिव इट अ ट्राई। तो उसके बाद अब लोग कहते हैं कि आप केसीन Protein लीजिए सोने के पहले, ऐसा लीजिए, यार आप सिर्फ सिंपल दूध पीजिए यार। हमने देखिए लास्ट मील क्या रखा है, दूध, थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा सा घी। अगेन ये कितना, कितनी कैलोरीज हो गई ऑलमोस्ट, ये चार सौ साढ़े चार सौ कैलोरीज बिफोर स्लीपिंग हो गया। तो ये टोटल साढ़े चार हजार कैलोरीज आती हैं और इसमें देखो ऑलमोस्ट कोई सप्लीमेंट नहीं है, ऑलमोस्ट कोई भी फॉलो कर सकता है, थोड़ी डेडिकेशन चाहिए, लेकिन ध्यान ये रखना है कि अगर आपको दूध पचता है ये तभी होगा, ठीक है। तो अगर आपको दूध नहीं पचता तो फिर ये जो प्लान है आपके लिए काम नहीं करेगा, तो आपको देखना पड़ेगा कुछ दूसरा प्लान। तो मॉरल ऑफ द story ये है कि जब भी जो हमें सप्लीमेंट्स बेचे जाते हैं, आप उनकी मार्केटिंग पिच देख के सप्लीमेंट्स मत लो, आप टाइम लगाओ न्यूट्रिशन को पढ़ने में, किसी अच्छे कोच को हायर करो, समझो चीजें, क्योंकि खाना जिंदगी भर खाना है, गोल जिंदगी भर रहेंगे, कभी फिजिक गोल्स होंगे, कभी हेल्थ गोल्स होंगे, और ये सारे गोल्स पूरे कैसे होंगे? ये गोल सिर्फ पूरे होंगे through diet, through training, through lifestyle changes, through fasting, through maybe certain supplements. लेकिन अगर ये इक्वेशन ऑप्टिमाइज नहीं है, जो मेजर पार्ट है इसका, जो डाइट है, ट्रेनिंग है, तो I don't think कि आप किसी भी चीज को अचीव कर पाओगे। सप्लीमेंट्स और मेडिसिन के बेस पे आप कुछ नहीं कर सकते। ये हेल्प जरूर करते हैं टू अ सर्टेन डिग्री, लेकिन ये प्राइम मूवर्स कभी भी नहीं होते। तो I hope ये वीडियो आपके टाइम के वर्थ थी, और the point I am make, trying to make through here is कि आप जब भी कोई चीज़ लो, सोच समझ के लो, अपनी हेल्थ के बारे में जो डिसीजन लेना है सोच समझ के लो, क्योंकि आजकल बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं जो हमारी हेल्थ के अगेंस्ट चल रही हैं, और लॉन्ग टर्म में वो चीज़ें मैं देख रहा हूँ लोगों को बैकफायर करती है। तो I see you next time, till then bye.